नमस्कार मैं हूँ वैभवनाच शर्मा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वैभवन मित्रों आप दर्शकों की तरफ से लगातार कई बार हर तरीके की क्वेरीज मुझे मिलती रहती हैं उसमें जो कॉमन क्वेरीज होती हैं उनको हम लोग अपने एपिसोड का सब्जेक्ट बनाते हैं अभी इदर फिलाल कुछ दिनों से कुछ क्वेरीज कॉमन आ रही हैं जिसमें लोग पूछ रहे हैं कि सुबह उठते ही हमें क्या करना चाहिए तो कई बार मैंने बताया कि जब आप सुबह उठते हैं तो बिना इधर उधर देखे आपको वो हाथ अपने दोनों देख करके हतेलियों को देख करके कराग्रे वस्ते लक्ष्मी करमध्ये चिसर अस्वती वहला मंत्र पढ़ना चाहिए कई बार मैंने बताया लिख करके भी मैंने दिया टीवी शोज में बताया कई लोगों की कुछ ऐसी आदते होती हैं जो अपना दुरभाग या खुद से वो इन्वाइट करते हैं आमंत्रित करते हैं तो आईए आज मैं आपको बताता हूँ कि ऐसी कौन-कौन सी आदते हैं जिनको आपको सुबह उड़ते ही नहीं करनी चाहिए जिससे आप अपना पारिवारिक जो शान्ती है उसको आप चहरा देखते हैं कई ऐसे लोग भी होते हैं जो किसी को अपने लिए शुब मानते और आखे खोलते ही सबसे पहले उस व्यक्ति का चहरा देखना चाहते हैं शास्त्रों में सुबह आख खोलने के बाद तुरंत आईने में खुद को या किसी और का चहरा देखने की मना ही है इसके नुसार आपको सबसे पहले भगवान का ध्यान करते हुए आखे खोलनी चाहिए और अपनी दोनों हथेलियों को जोड़ करके जो मंत्र मैंने बताया कराग्रे विवस्ते लक्ष्मी कर्म अद्धे चसरस्वती कर्मूले इस्तितो ब्रह्मा प्रभाते करदर्शनम ये ये काम हर व्यक्ती तो नहीं कर सकता वो मंत्र हर व्यक्ती नहीं जानता लेकिन आप जमीन पर पैर रखने से पहले उसको प्रणाम तो कर सकते हैं तो भूमी देवी को इस परश करके आपको प्रणाम करके ही पैर रखना चाहिए तो ये कुछ चीजे हमारे शास्त्रों में बताई गई है इसके अलावा सुबह उठते ही शंक की ध्वनी मंदिर की घंटी की आवाज या गायतरी मंत्र सुनना बहुत शुब माना गया है आप चाहें तो यह recorded आवाज भी सुन सकते हैं अपने बेडरूम में मोर कमल या खुबसूरत प्राकिरतिक दृश्य लगाएं और पुरुशों की आदत होती है कि आँख खोलते ही सबसे पहले अकबार उठाते हैं या न्यूस चैनल टीवी चला करके बैठ जाते हैं अकबार को खबरों का सुरोत माना गया है खबरें वहीं बनती हैं जो सेंसेशन बन चुकी होती हैं इसमें बहुत हद तक नकरात्मकता का लंबी नीद्न के बाद आपके दिमाग ने जो उर्जा एकत्र की थी शुब उर्जा जो एकत्र की थी उसे ये नश्ट कर देता है सुबह सवेरे किसी भी हिंसक पशू की तस्वीर देखना फोटो देखना या लडाई जगडे के चित्र देखना दृष्य देखना महाभार जगडा करने से भी सुबह सुबह बचिए ये आपके शुब ग्रहों की इस्थिती को भी खराब करता और पूरे दिन आपके मस्तिष्क को बेकार की बातों में उल्जा के रखता है बहुत लोगों को उड़ते ही बैटी की आड़त होती है और वह बिना ब्रश किये ही चाय या कॉफी लेते हैं ऐसा करने पर राहो केतु का प्रभाव बढ़ता है इससे आपके जीवन में बेकार की परशानियां आती हैं और सभी प्रकार के काम बिगड़ने लगते हैं इसलिए सुबह अगर आप बैक्टी लेते हैं तो ब्रश कर किये बिना कभी भी नहीं पीना च आप सभी से आग रहे कि आप जब भी मेरे वीडियो देखते हैं तो इन्हें लाइक और शेयर जरूर किया करिए ये ग्यानवर्धक जानकारियां और लोगों तक पहुँचाईए और आपने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब् जटिल समस्या हो या भाग्ये वाधा हो व्यापार, नौक्री, शादी की समस्या, करियर की चिंता हो या वैवाईक जीवन में हो सुक्का भाव पाईए अपनी समस्त जोतिश्य तथा वास्तु समस्याओं का सरल, चमतकारी, प्रभाविशाली समाधान एक जानमाना और वैभवनात शर्माजी, काशी के 400 वर्ष पुराने, प्रतिश्ट्रे और अंतर राष्ट्रे ख्याती प्राव, राज जोतिशी परिवार की आठवी बीडी के जोतिशी और वास्तु शास्त्री, आचारे पंडित श्री वैभवनात शर्माजी के द्वारा, व्यक्तिकर या फिर फोन पर अपॉइंट्मेट लेने के लिए कॉल करें, 9818-300-146-9990-724-131 या फिर इमेल करें, शर्मा.webhub at the rate gmail.com पर